Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Lima beans यानी sem fali. सभी जगह पर इसे अलग अलग नाम से जानते हैं, वैसे मैं इसे sem fali बोलती हूँ। तो इसकी सब्ज़ी बनाने से पहले इसे कैसे पील करते हैं, तो यहाँ पे आप इसे अच्छे से देखें कि एक चाकू लेकर के आपको इस तरह से पील करना है। बहुत आसानी से इसके रेशे निकल जाते हैं। ना भी निकलते हों तो आपको इसके रेशे निकाल देने हैं और निकालने के बाद इसे अलग-अलग कर देना है, यानी कि जो बिल्कुल खोल के देखना है आपको, क्योंकि अंदर में कीड़े होते हैं कई बार। तो अगर वो ख़राब हो या कीड़े लगे हों तो आप उसे हटा सकते हैं। और आप इसे जैसे बनाना हो, यानी मैं अभी आपके सामने में शेयर कर रही हूँ कि कैसे इसे पील करते हैं। आप इस तरह से एक Lima beans का जो आ, आप देख सकते हैं दो भाग में इसे काट करके भी बना सकते हैं, छोटे-छोटे पीसेस भी कर सकते हैं इसके। तो यहाँ पर मैं दोनों तरफ से इसके रेशे निकाल रही हूँ और इसे दो भाग में कट कर रही हूँ। और ये तो शेयर किया है रेशे कैसे निकाल रही हूँ, इसके बाद इसका इसकी सब्ज़ी कैसे बनाई जाती है देसी स्टाइल में, तो वो भी आगे मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी। अभी आप यहाँ पे देखें, इसमें एक कीड़ा है, इसी वजह से इसे खोला जाना चाहिए। देख सकते हैं कीड़ा लगा हुआ है, तो अब मैं इसे हटा रही हूँ कीड़े वाले को। और इसी तरह से जो अच्छा वाला पार्ट है उसको रख लेना है और जो थोड़ा ख़राब हो या कीड़ा लगा हुआ हो, सड़ा हुआ हो, उसको काट के आप निकाल दें। तो खोलना बहुत ज़रूरी है, रेशे निकालने के बाद से अलग करके देखना ज़रूरी है, नहीं तो आ, कीड़े अंदर में लगे रहेंगे और आप उसी तरह से इसकी सब्ज़ी बन जाएगी कीड़े के साथ। तो यहाँ पर इस तरह से इसे मेहनत तो लगती है, अगर ज़्यादा बना रहे हों तो एक दो लोग घर पर कोई भी बैठ कर के इसे आराम से कर सकते हैं, जल्दी हो जाता है। तो यहाँ पे बहुत आसानी से ये हो भी जाता है, दो लोग कोई भी आराम से बातें करते हुए भी ये इसे आप पील कर सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी होता है और सीजनल होता है, इसे खाना बहुत ज़रूरी भी होता है। अभी देख सकते हैं ख़राब पार्ट को मैं निकाल रही हूँ, अच्छे वाले पार्ट को रख रही हूँ। तो बहुत सी सब्ज़ी ऐसी है जिसमें मेहनत बहुत ज़्यादा लगता है, लेकिन वो सीज़न में आता है तो उसे खाना ज़रूर चाहिए। मेहनत भी ज़रूर लगती है, लेकिन बहुत हेल्दी है, इसलिए हम सब इसे बहुत अच्छे से और वो भी सीज़न में इसे किस तरह से बनाते हैं, बहुत स्वादिष्ट लगता है। इसे बना करके हम सब खाते हैं, बिल्कुल देसी स्टाइल में बना करके खाते हैं। तो यहाँ आप देखें रेशे देखें कितने ज़्यादा है। अगर इन रेशों के साथ आप इसे बनाएंगे तो सब्ज़ी आप खा ही नहीं पाएंगे। और यहाँ पे ये निकाल चुकी हूँ इसे, अब इसके बाद नेक्स्ट मैं इसकी दूसरी, दूसरा वीडियो लाने वाली हूँ, इसकी सब्ज़ी की का वीडियो। तो आज का वीडियो ये कैसा लगा कमेंट करके बताएँ। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।